अगर उम्र बढ़ने के साथ साथ आपका चेहरा दिन ब दिन खराब होता जा रहा है, चेहरे का रंग दिन ब दिन सांवला पड़ता जा रहा है, स्किन आपकी लूज ढीली होती जा रही है, आपके चेहरे पे जगह जगह काले दाग धब्बे बनने लगे हैं, झाइयाँ बनने लगी हैं, तो ऐसा अपने फेस पे हम क्या अप्लाई करें कि हमारी स्किन जो है निखरे, चेहरे का रंग साफ हो, आपके चेहरे का कालापन जो है वो उतरे, आपके चेहरे का रंगत आपकी निखरती चली जाए, चेहरे के काले दाग धब्बे खत्म हो, चाहे वो धूप में घूम घूम के टैनिंग बनी हो, चाहे तो आपके फेस पे झाइयाँ बनी हो, चाहे pimples वगैरह जो ठीक आके ठीक होते हैं तो दाग छोड़ जाते हैं वो हो, कोई भी चीज़ हो जो आपके फेस पे अच्छी नहीं लगती, आप चाहते कि नहीं मेरा मेरी स्किन ऐसी होनी चाहिए और आपकी स्किन वैसी नहीं है, तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू तरीका बताऊंगी जिसको आप अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे, आपके चेहरे पे अलग ही नूर आएगा, चेहरे का रंग साफ होगा, चेहरे की स्किन ग्लोइंग बनेगी, दाग धब्बे खत्म होंगे और सबसे अच्छी बात चेहरे की स्किन टाइट बनेगी, झुर्रियाँ आपकी स्किन की खत्म होंगी। ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। एक ऐसा डीआईवाई, आप इसको facepack कह सकते हैं, घरेलू नुस्खा कह सकते हैं, जो कि आपकी एजिंग साइन को कम करता है, आपकी स्किन को बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही पुराने टाइम में, राजा रानियों के टाइम में, हमारी दादी नानियों के टाइम में इस तरह के gharelu nuskhe अप्लाई करके अपनी स्किन को खूबसूरत बनाया जाता था, निखारा जाता था। आजकल के प्रोडक्ट तब नहीं होते थे और उनकी स्किन बिल्कुल हमारी स्किन से तो कहीं अच्छी होती थी। मेरी दादी मुझे अभी भी याद है सेवेंटी ईयर्स के थे तब, मैं अच्छी बड़ी हो गई थी, मैं हूँ, मैं सत्रह अट्ठारह साल की तो थी मैं उस टाइम पे। मेरी दादी की स्किन है ना, बिल्कुल चेहरा साफ था, ना काले कोई दाग धब्बे थे, बहुत अच्छी मेरी दादी की स्किन थी और कलर उनका कुछ फेयर था भी काफ़ी ज़्यादा, लेकिन फिर भी दाग धब्बे झाइयाँ कुछ उनके, मैं कहने का मतलब ये है सत्तर साल तक भी उनके चेहरे पे कोई दाग नहीं बनाता और हमारे अभी से कुछ ना कुछ होना स्टार्ट हो जाता है। क्यों होता है पता? वो वो ना तरह तरह की चीज़ें नहीं लगाते थे उस टाइम पे, हम बहुत एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, करना चाहिए अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा चेक कर लेना चाहिए इंग्रेडिएंट क्या है, ऑर्गेनिक चीज़ें हैं या नहीं है। कोई भी केमिकल वाली चीज़ लगाने से हमको एकदम से बचना चाहिए, पैच टेस्ट कर लेना चाहिए। तो फटाफट से मैं आपको बताती हूँ क्या हम अप्लाई कर सकते हैं। बहुत पहले के टाइम में लोग यूज़ करते थे, मैंने अभी भी काफ़ी लोगों को देखा जब उनका फ्री टाइम होता है, मी टाइम होता है, मेरी मम्मी को देखा, बुआ को देखा, मौसी को देखा और काफ़ी फ्रेंड्स को भी देखा है कि वो ये वाला पैक ज़रूर अप्लाई करते हैं अपनी स्किन को अच्छा बनाने के लिए। तो हमें सबसे पहले चाहिए क्या होता है, हमको चाहिए होता है ये नुस्खे के लिए दही यानी कि कर्ड। अब जी सबके घर में आसानी से दही मिल जाएगा, नहीं है तो आप मार्केट से पैकेट वाला भी ला सकते हैं या फिर आप घर में भी बना सकते हैं। करना क्या है, जो नई गृहस्थी स्टार्ट कर रही है, जिनको नहीं पता है दही कैसे बनाते हैं, आपने दूध जी लेना होता है, फिर गर्म करना होता है, फिर उसको थोड़ा ठंडा करना होता है, फिर उस पर आपने लस्सी डाल देनी होती है एक दो चम्मच और सुबह तक रख देना होता है उसको। सुबह में लो जी हमारा दही बन के तैयार हो जाता है। फिर हम चाहे तो खा ले, चाहे तो चेहरे फिर लगा ले, ठीक है।
खाने में भी बहुत हेल्दी होते हैं, स्किन पे लगाने में भी हेल्दी होता है। इसमें विटामिन सी होता है, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा दही होता है, आपके चेहरे की झुर्रियों को ख़त्म करता है, चेहरे की स्किन पे ग्लो लाता है, स्किन को प्रॉपर मॉइस्चर देता है, बहुत अच्छा हमारी स्किन के लिए होता है। अब अगर आपका दही हो जाए पतला तो छलनी में से छान लेना, गाढ़ा दही छलनी में रह जाएगा, पतला कटोरी में चला जाएगा, जो गाढ़ा गाढ़ा है वो हमने लगाना। दो स्टेप होंगे, जैसे मैं बोलती हूँ जो वैसे अप्लाई करते चले जाए, स्किन को साफ कर लेना, पहले फेस वॉश कर लेना, तो उसके बाद से आपने करना क्या है, थोड़ा यहाँ पे लेना है दही, मैं हथेली पे ही ले लूँगी। सबसे पहले हम दही से क्लिनजिंग करेंगे और ये पता नहीं कब ठीक होगा, अभी भी बचा हुआ है। फीवर के बाद मुझे ये एलर्जी टाइप का कुछ हो गया था, जब मैं एंटीबायोटिक खाती हूँ तो मुझे होता है, उससे पहले वो हुआ था, वो बिल्कुल हल्का पड़ गया है। तो ये हमने लगाया इस तरीके से दही। इसके बाद से हमको क्या करना है, जैसे हमने ये दही लगाया ना, हमको चार पाँच मिनट दही से ना ऐसे मसाज करना। पता है उससे क्या होगा, ये ना आपकी स्किन को ना लूज होने से रोकता है, आपकी स्किन के एजिंग साइन को कम करता है। दही आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो। आप चाहे तो सिर्फ दही भी अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे चाहे आप लड़के हैं चाहे लड़की है, किसी भी उम्र के हैं, आपने थोड़ा सा दही लिया, अपनी स्किन पे इस तरह से मसाज करा, आपकी स्किन के सारे मैल को निकालेगा, आपकी स्किन को टाइट बनाएगा, wrinkles को ख़त्म करेगा, काले दाग धब्बों को भी ख़त्म करेगा, झाइयों को ख़त्म करेगा, आपकी स्किन को बिल्कुल यंग रखता है, यंग बनाता है। आप कम से कम हफ्ते में तीन चार बारी थोड़ा सा दही लेके इस तरह से अपने फेस पे मसाज कर सकते हैं। दूध भी बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए, आप दूध भी मसाज कर सकते हैं। मैं दूध भी काफ़ी यूज़ करती हूँ, कभी दूध करती हूँ कभी दही करती हूँ, ताकि स्किन को सभी चीज़ों का अच्छा सा जो है गुण मिले, हर चीज़ के एक ही चीज़ पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए। तो इस तरीके से हमने करना है अपने फेस पे सबसे पहले दही से मसाज। इसके बाद आपको करना है कि आपको खट्टा वाला दही लेना है, ठीक है, मीठा दही नहीं लेना है। तो मैंने यहाँ पे दोबारा से थोड़ा सा लिया दही, बहुत ज़्यादा वो करने की ज़रूरत नहीं है तामझाम, बहुत आपको मैं इजी रेमेडी बता रही हूँ, ठीक है। हाथों पे ही आपने दही लिया, फिर आपने करना क्या है, थोड़ा सा या तो आपने ले लेना है बेसन, <coughs> खांसी हल्की अभी भी बची हुई है, या हमने ले लेना है बेसन की जगह में मुल्तानी मिट्टी पाउडर या गेहूं का आटा, आपने कुछ ना कुछ ले लेना है यहाँ पे। तो थोड़ा मैंने ये लिया। अभी आपने हल्का सा वन पिंच ऑफ ज़र्रा मरासी हल्दी ले लेनी है, ठीक है। ये हमने हल्की सी हल्दी ली और अभी हमने करना क्या है जी, हमने इनको करना है मिक्स, ठीक है। अभी ये हमने किया मिक्स और ना ये आपकी स्किन पे ना फेस पैक का भी काम करेगा, आपकी स्किन पे स्क्रब का भी काम करेगा। जो हमने इसमें बेसन लिया है ना, वो आपकी स्किन के तेज को, चमक को बढ़ाता है, सांवलेपन को ख़त्म करता है, आपके चेहरे के रंग को निखारता है, ठीक है। और जो हमने दही लिया है ना, एंटी बैक्टीरियल काम करेगा, आपकी स्किन पे जो pimples आते जाते रहते हैं उनको ख़त्म करेगा। स्किन पे किसी भी तरह की फंगल इशू है, चाहे खुजली होती है, जो भी है, हल्दी उसको ठीक करता है, ठीक है। तो हमने इस तरीके से लगाया और उसके बाद हमको <laughs> ये कैसे हो गया, मसाज करना स्टार्ट करना, सारे मैल को जड़ से निकाल देगा, सारी डेड स्किन को निकाल देगा। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने अपने फेस पे मसाज करना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट हम ऐसे ही मसाज करेंगे बढ़िया से। फिर हमने नॉर्मल पानी से चेहरा धोना है, उसके बाद हमने फेस वॉश नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल पानी का यूज़ करना है। फिर क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। एक तो आपने हमेशा जब भी मसाज करें नीचे से ऊपर की तरफ ऐसे मसाज करना है, थोड़ा सा बनाना है, जैसे मैंने आपको हाथ पे ही बना के बताया, बहुत भर के बना के, फिर जो बचता घूमेगा फिर आप उसको फ्रिज में स्टोर करेंगे, फिर बोलेंगे क्या हम उसको दोबारा यूज़ कर ले। तो जो घरेलू चीज़ें होती है ना, उनमें केमिकल नहीं होता, उनकी लाइफ कम होती है, आप उनको स्टोर करेंगे उनका गुण ख़त्म हो जाता है, फिर जैसा उनका रिजल्ट हमको मिलना चाहिए बाद में स्टोर की हुई चीज़ का वैसे नहीं मिलता है। तो मैंने जैसे हाथ पे ज़रा सा एक चेहरे के लिए बनाया ना, आप ऐसे ही बना के अपने फेस पे अप्लाई कर लेना। अभी आपने अपनी गर्दन पे और चेहरे पे दोनों पे अच्छे से अप्लाई करना है। मैं आपको वीडियो में सिर्फ यहाँ पे चेहरे पे करके बता रही हूँ। बिल्कुल पहली बार में आपकी स्किन बिल्कुल रिफ्रेश हो जाएगी, चाहे आपको किसी फेस्टिवल के लिए अपना फेस साफ़ करना है, चाहे घर में डेली रूटीन के लिए ही, क्योंकि साफ़ तो हर किसी का रहना होता है, चाहे आपने कहीं जाना है, आप इसको ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। स्किन आपकी कोई भी है, नॉर्मल ऑयल या फिर ड्राई, आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इसको वॉश कर लूँगी नॉर्मल पानी से, फिर आपको बताती हूँ हमने आगे करना क्या है। ओके, चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और फेस कैसे एकदम हो गया है क्लीन, पूरी डेड स्किन मैल सब चेहरे से निकल गया है, बहुत ही साफ फ्रेश मुझे फील हो रहा है। तो इस तरीके से आपने पहले तो ये जो हमने, अ, पैक बनाया है, जो भी है हमने यूज़ किया, उसको दो स्टेप में ऐसे हमने यूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद से आपने अपना चेहरा <coughs> अच्छे से पोंछ के फिर आप देखो ना कैसे स्किन एकदम साफ हो गई है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट आए हैं। फिर हमने लेना है एलोवेरा जेल, जो कि आपकी स्किन को टाइट बनाता है, wrinkles ख़त्म करता है, pimples ख़त्म करता है, त्वचा को खूबसूरत बनाता है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे एलोवेरा जेल लिया, फिर आपने इस तरीके से अपने हाथों पे मसाज करते हुए इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है और थोड़ा सा आपने मसाज करना है दो तीन मिनट के लिए, स्किन में अच्छे से ऑब्ज़र्व कर लेना है। तो ऐसे ऑब्ज़र्व करके फिर बस आपका जो स्किन केयर है वो ये कंप्लीट हो जाएगा और आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी और आप उसको कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन हमेशा अच्छी रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इस gharelu nuskhe का यूज़ करना है। फ्री में ही घर पे आप बहुत अच्छे से अपनी स्किन को साफ़ कर पाएंगे। शाम को जब फ्री बैठते हैं तो इस तरह के एक्सपेरिमेंट करते रहा करें, बिलीव मी आपकी स्किन भी साफ़ रहेगी, आपको अपने आप से भी प्यार होगा। थोड़ा बहुत टाइम अपने लिए चुरा के निकाल के घर के डेली बिजी रूटीन में से हमें अपनी स्किन को साफ़ करना चाहिए, अपनी अलमीरा को साफ़ करना चाहिए, अपनी चीज़ों को अच्छे से मैनेज करना चाहिए, खुद से थोड़ा प्यार करना चाहिए, हमें खुद भी बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा नज़रिया बदल जाता है दुनिया को देखने के लिए। बहुत बुरा लग रहा है जो यहाँ पे हुआ है, लेकिन क्या ही कर सकते हैं, लाइफ है, कुछ ना कुछ तो होता ही रहता है ना। अ, होता है मेरे पास तो। फीवर के बाद ऐसा कभी कभी हो जाता है, मेरे मुंह में भी छाले आए हैं फीवर के बाद, मैंने दवाइयाँ खाई ना उससे, तो कभी कभी जबान फिसल रही है बोलने पे। बहुत पेनफुल नहीं है मुंह के छाले, लेकिन है तो है ना। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.